हेलो नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बीएसएफ के HCRO exam में टॉप 50 इम्पोर्टेंट फिजिक्स के क्वेश्चन के बारे में, जो बार बार परीक्षाओं में रिपीट किया जा रहा है, जो HCRO के एग्जाम में बार बार यह रिपीट किया जा रहा है। यह क्वेश्चन 50 क्वेश्चन का सेट है जो पिछले 5 साल से लगातार रिपीट किया जा रहा है। इस क्वेश्चन को जो है, इस क्वेश्चन को आप देखना ना भूलें और इस क्वेश्चन को आने वाले परीक्षा में भी ज़्यादा उम्मीद है कि रिपीट किया जाएगा, तो आप पूरा सटीक तरीके से इसको जवाब का याद कर लें, आने वाले परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, हवा में ध्वनि का वेग कितना है। तो हवा में ध्वनि का वेग कितना है? फर्स्ट ऑप्शन है 1269 मीटर पर सेकेंड, सेकेंड ऑप्शन आप देख रहे हैं 5130 मीटर पर सेकेंड, थर्ड ऑप्शन 1490 मीटर प्रति सेकेंड और डी है 332 मीटर पर सेकेंड। तो दोस्तों हवा में ध्वनि का वेग कितना होता है? हवा में ध्वनि का वेग होता है, आपको आंसर होगा डी 332 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट आप देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी उष्मा की यूनिट है? उष्मा की यूनिट क्या होती है? वोल्ट, एम्पियर, ओम, जूल। तो उष्मा की यूनिट होती है जूल, ठीक है। किलोवाट घंटा मात्रक है, किलोवाट घंटा मात्रक किसका होता है? तो दोस्तों किलोवाट घंटा मात्रक होता है ऊर्जा का। आप स्क्रीन पे दाहिने तरफ, आप अपने दाहिने तरफ इनका जो है आंसर शो किया जा रहा है, उसको जरूर आप ध्यान दीजिएगा। मैं पढ़ता जा रहा हूँ। लेजर का आविष्कार किसने किया था? लेजर का आविष्कार किया था डी सर फ्रैंक क्विंटल ने। लेजर का आविष्कार, जो लेजर लाइट होता है आप देखते होंगे, लेजर लाइट मारते हैं लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के नेत्र की रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। मनुष्य के नेत्र की रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है काल्पनिक या उल्टा, काल्पनिक एवं सीधा, वास्तविक एवं सीधा, वास्तविक उल्टा। तो मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है, आप देख रहे होंगे वास्तविक एवं उल्टा, मतलब रियल और उल्टा बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष सदैव किस दिशा में बनता है? इंद्रधनुष सदैव जो है उत्तर दिशा, सूर्य इंद्रधनुष को बनने का कोई दिशा नहीं होता, कोई स्पेसिफिक दिशा नहीं होता, लेकिन आपको बता दें कि सूर्य के विपरीत दिशा में हमेशा ये बनता है, ठीक है। ऐसा कभी मत सोचिएगा इंद्रधनुष का कोई दिशा होता है, सूर्य जिधर रहेगा उसके जस्ट विपरीत दिशा में इंद्रधनुष बनेगा, क्योंकि प्रकाश का परावर्तन उधर से ही अपवर्तन। इंद्रधनुष क्यों बनता है, किस प्रकाश के परावर्तन या अपवर्तन के नियम पे, आप ये भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। चंद्रमा पर जो है गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के मुकाबले कितना हो जाता है? तो चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के मुकाबले छठा भाग रह जाता है, ठीक है। क्यूरी किसकी इकाई है? तो क्यूरी इकाई है आपको जो है डी रेडियो एक्टिव धर्मिता की। क्यूरी किसकी इकाई? क्यूरी है रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई, ठीक है। किलोवाट घंटा मात्रक है, किलोवाट घंटा मात्रक है, आप देख रहे होंगे शक्ति का, किसका मात्रक है? शक्ति का। आंसर सी ऑप्शन सही है। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक हेनरी है, हेनरी। एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम मांगता है, क्या मांगता है? समय, आवृत्ति, आवर्तकाल। एंगस्ट्रम में हम माप करते हैं तरंगदैर्ध्य को। एंगस्ट्रम क्या है? एंगस्ट्रम एक स्टैंडर्ड यूनिट, जैसे मान लीजिए हम वजन को किलो में नापते हैं, सेम उसी प्रकार तरंगदैर्ध्य को एंगस्ट्रम में नापते हैं।
ऊर्जा क्षमता और गतिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो ऑप्शन नंबर सी सही है, चुंबकीय ऊर्जा के। ऊर्जा क्षमता और गतिज ऊर्जा किसके प्रकार के हैं? ये होता है चुंबकीय ऊर्जा, ठीक है। मैक्सवेल इकाई है, मैक्सवेल किसका इकाई है? मैक्सवेल दोस्तों इकाई है चुंबकीय फ्लक्स का, याद रखिएगा, बार बार रिपीट किया जा रहा है एग्जाम में। घड़ी के स्प्रिंग में भंडार रहित ऊर्जा है, घड़ी के रही में भंडार रहित ऊर्जा होता है गतिज ऊर्जा, ठीक है। आवृत्ति का मात्रक क्या है? आवृत्ति का मात्रक आर्मस्ट्रॉन्ग है, ठीक है। लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर है। वायु में ध्वनि तरंग होती है, वायु में ध्वनि तरंग होती है तिरछी, जो आप ध्वनि तरंग वेव जिसको बोलते हैं, वायु में ध्वनि तरंग कैसे होती है? तिरछी होती है। सूरज का प्रकाश सूरज से पृथ्वी तक पहुंचता है कितने मिनट में? 6 मिनट में। सूरज का प्रकाश पृथ्वी तक 6 मिनट में पहुंचता है, ठीक है। दाब का मात्रक होता है, दाब का मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन मीटर, ठीक है। दाब का मात्रक क्या होता है? न्यूटन मीटर भी होता है और दाब का मात्रक पास्कल भी होता है, याद रखिएगा। निम्नलिखित भौतिक राशियों में किनकी बीमाएं समान नहीं है? तो डी है भार तथा बल, जिसका बीमा समान नहीं होती है, आप जिसका बोल डायमेंशन बोलते हैं, ठीक है। कार्य और ऊर्जा दोनों का मात्रक जूल ही होता है। आवेग तथा संवेग मीटर पर सेकंड होता है। बल तथा दाब दोनों का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन, और दाब का मात्रक भी न्यूटन होता है। भार तथा बल का मात्रक, भार का मात्रक केजी होता है, बल का मात्रक क्या होता है? एफ से सूचित करते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है भार में जो है, भार क्या है? सदिश राशि नहीं है, अदिश राशि है, और बल सदिश राशि है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना चाहिए। श्वेत प्रकाश कितने रंग के मेल खाता है? श्वेत प्रकाश 6 रंगों से बनता है, ठीक है। VIB VIBGYOR जिसको बोलते हैं, VIBGYOUR, ठीक है। आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मा गति के किस नियम से मिलती है? आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मा गति के तृतीय नियम से मिलती है। ऊष्मा गति का दूसरा नियम किसने दिया है? ऊष्मा गति का दूसरा नियम दिया है एमदियो आवोगाद्रो ने। ऑप्शन नंबर डी सही है। आपके दाहिने तरफ जो है इसका ऑप्शन ये हो रहा है, ऑप्शन दिया गया, आप देख सकते हैं, मैं बता भी रहा हूँ। एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध होता है, ऑप्शन नंबर है सी 0। एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध हमेशा 0 होता है, ठीक है, लेकिन ऐसा प्रकृति में एग्जिस्ट कर नहीं पाता है, किसी न किसी का नगण्य तो रहता ही रेसिस्टेंट, ठीक है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण होता है? तो पानी का जहाज जो है उससे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण होता है, याद रखिएगा, ठीक है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है, वायुमंडल में प्रकाश का विकिरण का कारण कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑप्शन नंबर डी। एक रॉकेट किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? एक रॉकेट ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? यांत्रिक ऊर्जा होती है, स्थितिज ऊर्जा, संचित ऊर्जा क्या होती है? ए होता है संचित ऊर्जा। चाबी घड़ी, जब किसी घड़ी में आप चाबी भरते हैं उसके हिसाब से चलता है, उसमें संचित ऊर्जा होता है, ठीक है। चाबी हम भरते हैं तो वो ऊर्जा को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसी से वो चलता है।
न्यूनतम पारगम्य शक्ति किरण कौन सी है? न्यूनतम पारगम्य शक्ति किरण है गामा किरण। विद्युत धारा का मापन निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो विद्युत धारा के मापन में वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। न्यूटन के गति के द्वितीय नियम के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? इससे वेग संरक्षण सिद्धांत प्रतिपादित होता है, ये सत्य है। न्यूटन के द्वितीय नियम से संवेग संरक्षण का नियम पता चलता है, ठीक है, उसी का एग्जाम्पल मिलता है। नेक्स्ट है, सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम क्या है? सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम है इनमें से कोई नहीं। नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, आयनन। ऊर्जा के उत्पादन किसके द्वारा? सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, आयनन, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। वैसे सूर्य में ऊर्जा संलयन के नाभिकीय संलयन के कारण होता है, ठीक है। ध्वनि का तारब, ये ऑप्शन जो है 32 का ऑप्शन नंबर डी गलत है, इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया होता है नाभिकीय संलयन से। 32 का ऑप्शन गलत लिखा गया है। ध्वनि का तारब किस पर निर्भर करता है? ध्वनि का तारब आवृत्ति पर, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कार कौन है? गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? ये है आइंस्टीन, अल्बर्ट आइंस्टीन। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? तो यह कौन सा बल आपको पता होना चाहिए, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है पिंड धरती के नीचे गिरता है। निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंगदैर्ध्य होती है? तो सर्वाधिक तरंगदैर्ध्य होती है सी, बैगनी रंग की, ठीक है। तरंगदैर्ध्य बैगनी रंग की होती है। और ये भी याद रखिएगा कि जो है जो रेलवे सिग्नल में रेड लाइट क्यों इस्तेमाल किया जाता है? क्योंकि उसका प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। साधारण बातचीत की तीव्रता डेसिमल में कितनी होती है? साधारण बातचीत की तीव्रता डेसिमल में ऑप्शन नंबर ए 180 होती है। टेली उपग्रह का उपयोग किसके लिए किया जाता है? टेली उपग्रह का उपयोग रडार संचार, रेडियो संचार, अंतर महाद्वीपीय संचार, उपयुक्त में से कोई नहीं। टेली उपग्रह का उपयोग इसमें से किसी के लिए भी नहीं किया जाता है, इस ऑप्शन में किसी के लिए नहीं किया जाता है, ठीक है। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? तो आवेगी बल। देखिए बल दो प्रकार का होता है, जो सर्किल होता है वो होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एक होता है स्वकेंद्रीय बल, एक होता है विकेंद्रीय बल, ठीक है, जिसको अपकेंद्रीय बोलते हैं। एक अपकेंद्रीय बल जो केंद्र की तरफ लगता है और एक होता है केंद्र से बाहर जिसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये होता है आवेगी बल। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण होता है? तो इंद्रधनुष में पीला रंग का विक्षेपण होता है। इंद्रधनुष जब बनता होगा तो आप देखते होंगे किस रंग का विक्षेपण के कारण वो इंद्रधनुष बनता है, तो पीला रंग होता है वो। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिन्हें क्या कहते हैं? जिन्हें परमाणु कहते हैं। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे क्या कहते हैं? परमाणु। आकाश गंगा की आकृति है, आकाश गंगा की आकृति वृत्ताकार है। प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? तो ए होता है वायु। प्रकाश की गति जो है सबसे कम किसमें होती है? वायु में, ठीक है।
वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण है, बादलों के तैरने का कारण है दाब। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक कूलम्ब है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? तो ऑप्शन नंबर ए है 1/5। जो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण का भाग हो, कितना भाग चंद्रमा गुरुत्व, मतलब पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल का कितना होता है? तो 1/5 होता है, सीधा जानिए। एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम आपको बताए थे पहले भी, तरंगदैर्ध्य नापता है। विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है या तांबा का बना होता है? तांबा, टंगस्टन, निक्रोन। तो ये जो होगा विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर सी गलत है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का ही बना होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी ये गलत है, ठीक है। आर्यभट्ट के ग्राह्य गति के मॉडल को क्या कहते हैं? आर्यभट्ट के ग्राह्य गति के मॉडल को प्राकृतिक दर्शन के गणितीय सिद्धांत कहते हैं। पृथ्वी पर एक चलती एक वस्तु आमतौर पर किसके कारण अपने आप रुकती है? तो ये अपने आप रुक जाती है जड़त्व के कारण। जड़त्व, मान लीजिए कोई वस्तु को हम धक्का मार देते, किसके कारण रुकेगा? जड़त्व के कारण रुकता है, ठीक है। तो ये था टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लगातार पिछले 5 साल से एग्जाम के HCRO exam में पूछा जा रहा है। तो आप इसको एक बार ज़रूर देखें और इससे रिलेटेड जितना भी टॉपिक है उसको ज़रूर कवर करें, ताकि आपको एग्जाम में काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि HCRO exam में जो है 80 नंबर का फिजिक्स के क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि पूरा समझ में आया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।